हेलो नमस्कार दोस्तों, आ गया ना result पंद्रह को। मतलब एसएससी का ऐसा थोड़ा ट्रेंड है कि दस बजे से पहले result दे देते हैं तो फिर बच्चे की एंग्जाइटी वहीं के वहीं बनी रह जाती है, इसलिए दिया नहीं। लेकिन कोई नहीं, result ओवरऑल आ चुका है और आपने check भी कर लिया होगा जहाँ तक है, क्योंकि मैं ये वीडियो तो आज बना रहा हूँ, कल रात को ही आ गया result. लेकिन हम लोग डिस्कस करेंगे, दस बजे हम लोग डिस्कस करेंगे, लाइव आएंगे और आपके कमेंट्स भी लेंगे कि आपको आ, कितने पे आपका सिलेक्शन हुआ, आप बताना। जिनका नहीं हुआ है उनको अगले एग्ज़ाम्स के लिए ऑल the best है, जिनका हो गया उनके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस है। और कमेंट्स करके आप बताएं भी कि कितने मार्क्स पे आपका हो गया, नॉर्मलाइजेशन में लगभग कितने मार्क्स आपको मिले होंगे, ऐसा अनुमान लगाना अपनी कट ऑफ के हिसाब से, जितने आपके थे उसके बाद कितने बढ़ गए होंगे कि कट ऑफ पार हो गई। ठीक है, ये सारी चीज़ बताना। देखो दोस्तों, एक जाहिर सी बात है कि ये result जब आया है तो अब आप एक चीज़ जानते हैं, जैसा कि हम लोगों ने अनुमान लगाया था बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा हुआ कि नहीं, कि जब नेगेटिव मार्किंग थी और तुम्हारी ये भी जो नॉर्मलाइजेशन था, ये एनसीसी का अलग से मतलब प्रेफरेंस था, एक्स सर्विसमैन के लिए अलग से प्रेफरेंस था, कैटेगरी के लिए अलग से प्रेफरेंस था, ये सारी चीज़ों को पार करना बड़ा मुश्किल हो जाता है कभी-कभी। लेकिन उसके बावजूद भी आपने एक चीज़ देख ली है कि जो अनरिजर्व्ड हैं जनरल, उनकी कट ऑफ कितनी गई, sixty one point three one, और जो ओबीसी है वो कितना गया, 58 ओनली, और जो एसटी है वो कितना गया, 55, जो एससी है वो कितना गया, 51, और सबसे शॉकिंग न्यूज़ ईडब्ल्यूएस 51, ये सबसे शॉकिंग है। तो एक चीज़ आपके समझ में आई दोस्तों कि मतलब कि ये कितनी जनरल सी कट ऑफ है, मतलब कुछ भी आपको ऐसा देखने को नहीं मिला जो बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो गया हो, जैसे 78, कुछ लोग बोल रहे थे देख लेना कोई 83 के अबव जाएगी कट ऑफ। भाई कैसे जाएगी यार, कट ऑफ तो आप लोगों में से ही जाएगी ना। अब आप लोगों के मार्क्स 56, 60, 64, 70 इतने मार्क्स आ रहे हैं तो 80 कैसे कट ऑफ चली जाएगी। इसीलिए देख लो कितनी जनरल कट ऑफ गई है। अब देखो दोस्तों, मैं किसी को कुछ बोल तो नहीं रहा हूँ, लेकिन हाँ इतना ज़रूर बोल रहा हूँ कि जब कोई सरकारी नौकरी लेनी होती है तो 100 में से 60 नंबर 61 नंबर तो आपको लाने के लिए पढ़ना ही पड़ता है। इतने पे अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है। वही यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी में 61 मार्क्स गई है, जो कि एक जनरल कट ऑफ है, कुछ भी एग्जैगरेटेड नहीं है इसमें। ऐसे ही ओबीसी की मैंने बोला था 2-3 नंबर के इधर उधर ही रहती है, ज़्यादा अंतर नहीं रहता ओबीसी में, इसलिए वहाँ की 58 हो गई। बाकी सबकी आप जानते हैं 55, 51, 51 दोनों की। ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स के लिए मैं काफ़ी उनको अच्छा मानूंगा, उनके हिसाब से ये अच्छा हुआ और उनको बहुत बहुत बधाइयाँ भी हैं, शुभकामनाएं। जो भी लोग पास हुए हैं वो अच्छे से मतलब थोड़ा एक दिन सेलिब्रेट कर लें, लेकिन जो मैंने बताया है फिजिकल के लिए वो आपको बहुत ध्यान रखना है कि गर्मी में होगा फिजिकल, यानी जून के लगभग, तो आपको क्या करना है, अच्छे से रेस वगैरह प्रिपेयर करके रखनी है गर्मी में।
क्योंकि वहाँ कभी-कभी ऐसा हो जाता है सुबह से शाम तक लाइन में बैठना पड़ता है, उसके बाद रेस शुरू होती है, तो आप आधे तो वैसे ही एग्जॉस्ट हो जाओगे। इसलिए अच्छे से रेस करनी है, अच्छे से अपना मतलब ख्याल रखना है हेल्थ वगैरह का, और फिर प्रिपरेशन करनी है, लॉन्ग जंप हाई जंप जो भी होती हैं सबके लिए अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो तुम सभी को फिर से एक बार बधाई है दोस्तों। और जो भी लोग पास हुए हैं या जिनको थोड़ा सा मलाल है वो सभी कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं कि क्या कमी रह गई, और जो कमी रह गई अब उसको सुधारें आप, कमेंट क्या करना। लेकिन जो पास हो गए हैं वो मेरे को ये ज़रूर बता दें कि लगभग कितने नॉर्मलाइजेशन मार्क्स उनको मिल गए होंगे कि जिससे वो इतने नीचे थे। जैसे ई डब्ल्यू एस वाले का किसी का 48 नंबर था तो अब कट ऑफ 51 है, तो वो मतलब 3 मार्क्स तो उसके बड़े ही बड़े हैं, उससे ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से मेरे को कमेंट करके आप बता देंगे, ठीक है दोस्तों। फिर अपना ख्याल रखो और फिजिकल की तैयारी में लग जाओ पूरे जी जान से, क्योंकि अब पेपर हमको निकालना ही है। अब ये कोई बहाना नहीं चलेगा सर मेरे पैर में मोच आ गई थी इसलिए मैं 2 दिन भागा नहीं हूँ, ना ना, अब कुछ नहीं चलेगा ऐसा। सर गर्मी तो आज इतनी ज़्यादा है, एक दिन रेस्ट ले लेता हूँ। क्यों भाई, एक दिन रेस्ट ले लेगा तो दूसरा आदमी तो डबल भाग रहा है दिन में, एक सुबह एक शाम। फिर मत कहना कि सर वहाँ तक तो मैं आ गया यहाँ पर रह गया, नहीं, अब एक्सक्यूज़ नहीं है, अब पास होना ही है, दूसरा कोई विकल्प नहीं है। कहते हैं ईश्वर का दिया हुआ अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। और आराम को कभी भी जीत के पास मत रखना, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता, इसलिए कोई विकल्प नहीं है, ये आपकी नेसेसिटी है कि जॉब लेनी है। आप देख रहे हो कितनी मारा मारी है जॉब की, इसलिए अच्छे से प्रिपेयर करो और अपने आप को एक, एक किक दो, ठीक है, जिससे आप इस एग्ज़ाम में एकदम पार जाओ। Thank you very much.